हाई फ्रेंड्स बात करेंगे आज के वीडियो में मिथून रासी के घाच चक्र के बारे में घाच चक्र का महत्वा इसलिए है कि जिस दिन आपका घाच चक्र होता है उस दिन आपको कोई सूप करेके शुरुवात नहीं करनी है जिस दिन आपका घाच चक्र होता है उस दिन आपको दीन भी सामती से पास करना होता है बात करेंगे आज के वीडियो में मिथुन रासी के घाच चक्र के बारे में असाड मैना, तीथी, दृतिया, सातम और बारस, सोमवर, स्वाती नक्षत्र, परीग योग चतुस्पात करन, तृतिय प्रहर, पूरुष को घाच चंद्र नौमा है, नौमा मतलब मिथुन रासी के लिए जो नौमा चंद्रा है, वो मकर का चंद्रा होगा, और श्त्री को मिथुन रासी के जो अस्त्री है, उनके लिए घाच चंद्रा होगा, सात्वा, सात्वा मतलब दन रसी का चंद्रा जो हैं उनके लिए गातक हैं सब्सक्राइब कर ये चैनल एस्टोलोड़स 74 गुड़ लग एंड गुड़ विश्यस फॉर ये फ्यूचर अल दे बेस्ट